जय श्री राम। आज हम बात करेंगे कन्या राशि वालों के लिए December 2021 का महीना कैसा रहने वाला है। इस महीने में ग्रहों की स्थितियां आपकी राशि से किस प्रकार का विचरण कर रही हैं और आपको कैसा फल देंगी। यह वीडियो चंद्र राशि के आधार पर आधारित है। चंद्रमा यदि कन्या राशि में बैठे हैं, आपका बोलता नाम कन्या राशि के आधार पर है, तो यह वीडियो आपके लिए है। स्क्रीन पर दी हुई ग्रहों की स्थितियां इस महीने आपकी राशि से चल रही हैं, जहां राशि से तीसरे घर में सबसे अहम भूमिका निभाते हुए चतुर्ग्रही योग चलेगा। सूर्य, मंगल, बुध और केतु का योग यहाँ पर बनेगा, जिसके बारे में हम आगे अभी और चर्चा करेंगे। तो आइए चर्चा को बढ़ाते हुए देखते हैं कौन सा ग्रह कहाँ किस राशि से चलकर आपको क्या परिणाम दे रहा है, क्योंकि हर ग्रह का अपना एक दायित्व है, हर ग्रह का अपना एक कारकत्व है। हर ग्रह आपकी राशि से बैठकर कहीं ना कहीं कोई ना कोई परिणाम देता है। उसके बारे में हम चर्चा शुरू करेंगे। चर्चा सबसे पहले हम सूर्यदेव से शुरू करेंगे, जो आपके जीवन में आपके आत्मिक चिंतन, मान सम्मान, राजकीय स्थितियाँ, पिता, इन सब के लिए मुख्य रूप से कारक रखा जाता है। सूर्य आपकी राशि से द्वादशेश यानी खर्च, व्यय भाव, इन्वेस्टमेंट भाव, लॉस भाव के लिए जाना जाता है। राशि से द्वादश में पाँच नंबर लिखा हुआ है और पाँच नंबर के जो मालिक यानी सूर्यदेव हैं, राशि से तीसरे घर में चल रहे हैं, केतु के साथ चल रहे हैं। इस दौरान देखा जाता है कि खर्च का मालिक जब तीसरे घर में हो तो क्या होगा, अपने से छोटे भाई बहनों से संबंधित खर्च की स्थितियां बनेंगी। अपने से छोटे भाई बहनों के लिए खर्च किया जाएगा, क्योंकि ये व्यय का भाव है। तीसरा घर यात्राओं पे खर्च होना, कभी-कभी ये स्थिति आय से अधिक खर्चे देने वाली भी होती है। इस कॉम्बिनेशन के कारण हम कह सकते हैं कि राशि से द्वादश का मालिक जब राशि से तीसरे घर में केतु के साथ होता है तो कभी-कभी छोटी-छोटी बातों पर परिवार के लोग मित्रों से, सहयोगियों से, पड़ोसियों से या भाई-बहनों से कुछ मनमुटाव भी हो जाते हैं। सूर्यदेव 16 दिसंबर को यहाँ से राशि परिवर्तन करके राशि से चौथे घर के अंदर transit करेंगे। द्वादशेश का चौथे घर में जाना थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि परिवार की शांति भंग ना हो, परिवार के अंदर कलह ना हो। यह समय किसी न किसी प्रकार के सुख साधन को खरीदने पर भी खर्च की स्थिति को दिखाता है, क्योंकि द्वादश भाव खर्च और इन्वेस्टमेंट का भाव है। जब उसका मालिक राशि से चौथे घर में चल रहा हो तो इसको कहते हैं सुख साधन अरेंज करने के लिए मकान, कोई कपड़ा पहनना, कोई चीज़ खरीदनी या किसी प्रकार का प्रबंध करने में आपका पैसा खर्च हो रहा है। वैसी स्थिति यहाँ सूर्यदेव से बाद में भी बनेगी। बात करते हैं मंगल की। देखिए, कन्या राशि के लिए मंगल को शत्रु माना गया। ये दोनों ही प्लेनेट अपने आप में जवान हैं, युवा हैं पूरे। मंगल एनर्जी के भरपूर कारक ग्रह कहे जाते हैं, तो बुध भी राजकुमार हैं, बुद्धिमत्ता से गुणवान है, धनवान है। अब आपकी राशि से तीसरे घर में मंगल होंगे। राशि से तीसरे घर में मंगल 4 दिसंबर को आ जाएंगे। कहेंगे तीसरे का मालिक तीसरे घर में साहस में वृद्धि करता है, परिस्थितियों से लड़ने की क्षमताएं देता है, मित्रों से, पड़ोसियों से, सहयोगियों से, छोटे भाई बहनों से सहयोग दिलाने का एक योग है। राशि से तीसरे घर में अगर मंगल हो तो व्यक्ति हिम्मत नहीं हारता, व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र में लगा रहता है। कभी-कभी यह स्थिति आपको शारीरिक रूप से भी बलिष्ठ बनने के लिए प्रयासरत रहती है कि आप उठो, जागो, वॉक करो, योगा करो, प्राणायाम करो, जिम ज्वाइन करो, कुछ भी करो, लेकिन अपने आप को किस प्रकार से आप फिट रख पाओगे उस लिहाज से मंगल की स्थिति जानी जाती है। राशि से तीसरे घर का मंगल जब चौथी दृष्टि से छठे घर को देखता है तो शत्रुओं के लिए दमनकारी योग होता है। व्यक्ति प्रतियोगिताओं में विजय प्राप्त करता है, परिस्थितियों पर विजय प्राप्त करता है। साथ ही साथ यह योग कंपटीशन यानी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। मंगल की सातवीं दृष्टि भाग्य स्थान पर और आठवीं दृष्टि कर्म स्थान पर, यानी मंगल से संबंधित दशा अंतर्दशा भी हैं, तो आप ये समझिए ये ग्रह शत्रु होते हुए भी आपको फुलफिल रिजल्ट देगा। ये ग्रह आपको भाग्य उदय कराएगा, ये ग्रह आपको आपके कार्य क्षेत्र में अच्छी तरक्की देने के में सक्षम माना जाता है। तो उस लिहाज से ये मंगल की स्थिति प्रबल है, अच्छी है, आपके लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि एक समय पर सूर्य, मंगल, बुध और केतु ये चतुर्ग्रही योग बनेगा, क्योंकि बुध तो आपकी राशि से दशम के भी मालिक हैं। मंगल भले ही शत्रु भाव का मालिक है, भले ही खराब घर का मालिक है, लेकिन स्वराशि के होकर प्रबल हो रहा है। तो यह अच्छा धन योग बन रहा है तीसरे घर में। और तीसरे घर से मतलब होता है व्यक्ति स्वयं के बल पर धन अर्जित करेगा, उसे किसी की जरूरत नहीं है, वह अपने आप सब कुछ करने में सक्षम है। अब मैं बात करता हूं बुध के बारे में। दशम का भी मालिक है बुध, राशि का भी मालिक है, यानी शरीर मन की स्थिति को जानने वाला ग्रह और आपके कार्य क्षेत्र, आपके कर्मों को जानने वाले ग्रह कौन है? बुध हैं। राशि से तीसरे घर में बैठे हैं, तो राशि का मालिक तीसरे घर में हो, मेहनत कराता है, यात्राएं कराता है, टूर ट्रैवलिंग्स कराता है, छोटी छोटी यात्राएं लाइफ में लगी रहती हैं। वहीं दशम का मालिक तीसरे में कार्य क्षेत्र के लिए संघर्ष हो रहा है, क्योंकि दशम से वह ग्रह छठे में गया है। कार्य क्षेत्र में संघर्ष है, कार्य क्षेत्र के लिए यात्राएं हैं, कार्य क्षेत्र के लिए शॉर्ट जर्नीज हैं। व्यक्ति कुछ ना कुछ योजना बनाएगा और अपने कार्य क्षेत्र में तरक्की हासिल करेगा, क्योंकि साथ में तृतीयेश मंगल भी रहेंगे। अब मंगल और बुध का ये चातुर्य योग तीसरे घर में बनेगा तो व्यक्ति अपने जीवन में अपने खुद के बल पर आगे बढ़ने के लिए लगातार प्रेरित रहेगा, अपनी मेहनत से भाग्य को जगाएगा, क्योंकि यहां से बैठकर प्लेनेट भाग्य स्थान को दृष्टि दे रहा है, तो उस लिहाज से ये अच्छा है। कर्म क्षेत्र के हिसाब से भी बहुत बढ़िया। अब 9 दिसंबर को बुध बहुत अच्छी स्थिति में हो जाएंगे, क्योंकि बुध आ जाएंगे धनु राशि के अंदर। उस धनु राशि के अंदर सूर्य देव भी पहुंचेंगे 16 दिसंबर को, तो ये सूर्य के साथ एक युति बन जाएगी। अब द्वादशेश राशि का मालिक और दशम का मालिक जब चौथे घर में हो तो कार्य क्षेत्र के लिए अच्छा होता है। कहीं ना कहीं आप अपनी मेहनत के द्वारा अपने कार्य क्षेत्र में सफलता हासिल करेंगे, चाहे आप नौकरी के क्षेत्र में हो, चाहे आप व्यापार के क्षेत्र में हो। ये योग उन लोगों के लिए अच्छा है जो जॉबलेस है, उनको नौकरी नहीं मिल रही है तो उनके लिए भी अच्छा है, नौकरी मिल जाएगी। क्योंकि जब मैं कहता हूँ धन योग बन रहा है, कार्य क्षेत्र के लिए अच्छा है, तो अवश्य आपको कुछ ना कुछ फायदा ही होगा। बृहस्पति राशि से चौथे के मालिक हैं, भूमि, जमीन, जायदाद, सुख साधन को देने वाले ग्रह हैं। राशि से सप्तमेश हैं, विवाह, वैवाहिक जीवन, पद प्राप्ति, नौकरी, व्यापार सब सप्तम भाव से देखा जाता है। और उस राशि का मालिक छठे घर में चल रहा है, यानी इन सब चीज़ों के लिए चिंता तो है। घर को, घर की सुख शांति के लिए चिंता है, पारिवारिक स्थिति को कंट्रोल करने के लिए चिंता है, हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप्स को बनाए रखने के लिए चिंता रहती है कि कहीं कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन छठे घर में पड़ा है। अब ये छठे घर में पड़ा है, इसमें एक प्लस पॉइंट क्या है, वो ये है कि ये ग्रह शनि की राशि में, शनि कहाँ है, राशि से पंचम में बैठा है। क्या अच्छी बात है कि जिस प्लेनेट जिस राशि में है उसका मालिक स्वराशि के होकर चल रहा है, लाभ दे देगा। दूसरी बात, बृहस्पति मंगल के नक्षत्र में है, बृहस्पति छठे घर में है, मंगल बृहस्पति को दृष्टि भी देता है। आप अपने ज्ञान के बल पर, अपनी सूझबूझ, अपने विवेक के बल पर अपने प्रतियोगिता प्रतियोगियों को हरा देंगे या अपने शत्रुओं को दबा लेंगे। कोई बात उठती हुई दिखाई देगी, कोई लड़ाई होती दिखाई देंगी, तो आप उसको पहले से ही दबाने में सक्षम होंगे कि छोड़ो भी कोई बात नहीं है, लड़ने से कोई फायदा नहीं है। तो वैसे ही संयोग को दिखा रहा है ये कॉम्बिनेशन। तो बृहस्पति भी अपना आप में बेहतर हुए, लेकिन जब बृहस्पति छठे में हो, ऐसे में अगर आपको कोई ना कोई दशा बृहस्पति से संबंधित चल रही हो तो आप ये देखिएगा छठे का बृहस्पति द्वादश में बैठा, छठे का बृहस्पति द्वादश को दृष्टि दे रहा है, यानी कहीं ना कहीं बीमारियों पर, रोग पर, इनके लिए भी चैलेंज आपकी लाइफ में लगातार चल रहे हैं, इनके लिए भी खर्च आपकी लाइफ में लगातार बने हुए रहेंगे। बृहस्पति की नौवीं दृष्टि जब धन भाव के ऊपर जा रही होती है तो इसका मतलब है धन का कारक बृहस्पति धन भाव को देखता है, आय के साधन देता रहेगा। शुक्र थोड़ा सा इस महीने टाल मटोल में रहेंगे, क्योंकि शुरुआत में तो शुक्र आपको दिखाई देंगे धनु राशि में, लेकिन 8 दिसंबर को शुक्र देव मकर राशि में पहुंचेंगे। अब यह देखिएगा राशि से पंचम में पहुंचेगा ग्रह, पंचमेश शनि के साथ धन योग बनाएगा। भाग्येश और द्वितीयेश भी हैं, यानी शुक्र से संबंधित दशा अंतर्दशा हो तो और बेहतर, नहीं तो gochar तो अपना काम करेगा कि ये पहले बनाएगा धन योग।
लेकिन ये धन योग ज़्यादा समय तक नहीं टिकेगा, फिर ये ग्रह 19 दिसंबर को वक्री हो जाएगा और ये वापस धनु राशि के अंदर एंट्री कर जाएंगे, यानी ग्रह उल्टा चलता हुआ प्रतीत होता है और वक्री होके वापस पहुंच जाता है राशि से चौथे घर के अंदर। लेकिन इस बार ये ग्रह भाग्येश है, द्वितीयेश है और वक्री होकर आया है। और वक्री ग्रह सदैव अच्छे होते हैं अगर वे केंद्र त्रिकोणों में चल रहे हों। तो बहुत अच्छा एक कॉम्बिनेशन माना जाता है कि वक्री ग्रह का केंद्र त्रिकोणों में अच्छे भाव का मालिक होकर अच्छे भाव में बैठना और वक्री होना एक धन योग राजयोग देने वाला कॉम्बिनेशन है। तो व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र में अच्छा करेगा। ये कॉम्बिनेशन आपके आय के साधन के लिए अच्छा है, सोर्स ऑफ इनकम को बढ़ाने के लिए अच्छा ही दिखाई दे रहा है। शनिदेव पंचमेश होके पंचम में, पंचम का मालिक पंचम में शिक्षा, बुद्धि, योजनाएं, विद्या, एजुकेशन, संतान सभी के लिए अच्छा माना जाता है। अब शनि पंचमेश होके पंचम में युवा अवस्था में है, 12 से 18 डिग्री में है, ग्रह के अंदर पूरी स्ट्रेंथ रिजल्ट देने की। कहाँ के रिजल्ट देगा? पंचम के। एकादश भाव को रिजल्ट दे रहा है, वहां के रिजल्ट देगा। दूसरे घर को दृष्टि दे रहा है, वहां के रिजल्ट देगा। यानी ये कॉम्बिनेशन आपको लगातार आय के साधन किसी ना किसी प्रकार से बना के रखेगा। शनि की दूसरी राशि बृहस्पति, और बृहस्पति जैसा ग्रह वहां मूल त्रिकोण साइन में शनि की चल रहा है, यानी बृहस्पति की दूसरी राशि को एक शुभ ग्रह ने घेरा हुआ है जो धन का कारक है। अब आप शनि और बृहस्पति को देखो कि बृहस्पति की नौवीं दृष्टि दूसरे घर पर, तो शनि की दसवीं दृष्टि दूसरे घर पर, यानी लगातार किसी ना किसी प्रकार से आय के साधन, धन के साधन आपके लिए बनते हैं। तो ये योग आपके लिए अच्छा ही हुआ। केतु मंगल की राशि में है, इसलिए मंगल के स्वभाव के अनुसार फल देंगे। केतु आपकी हिम्मत को बढ़ाएगा और आपको जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा देगा और आप अपने कार्यक्षेत्र में सफल होंगे। तो वहीं राहु शुक्र की भांति फल देगा, क्योंकि राहु शुक्र की राशि में, तो शुक्र का ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा, क्योंकि राहु उच्चस्थ हैं, शुक्र की राशि में है और शुक्र केंद्र और त्रिकोण के अंदर चलेंगे, वक्री अवस्था में भी चलेंगे। इसका मतलब है प्लेनेटरी पोजीशन पहले के मुकाबले मजबूत होगी। भले ही मंगल आपके लिए शत्रु है, लेकिन जब राशि से तीसरे घर में योग बने तो यह व्यक्ति के लिए अच्छा होता है। तीसरा घर बहुत अच्छा, क्यों? व्यक्ति यहाँ सहजता से काम लेते हुए आगे बढ़ता है। व्यक्ति यहाँ जीवन में धीरे धीरे अपने आप को मुकाम पर पहुंचाने के लिए तैयार रहता है। ऐसे में अगर आप भगवान गणेश की आराधना, हनुमान जी की आराधना अगर अपने जीवन में डाल लेंगे इस महीने, तो आपके लिए ये और ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। तो ये था मेरा आज का विषय कि सभी नौ ग्रह सूर्य से लेके राहु केतु तक इस महीने किस राशि में चलते हुए आपको कैसा परिणाम देंगे, उसके बारे में मैंने यहाँ विस्तृत रूप से चर्चा की है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।